Alfred nobel ने जब Nobel prize एस्टेब्लिश किया था तो उन्होंने कहा था कि पिछले एक साल में जो मेजर discoveries हुई हैं जिन्होंने मैनकाइंड का भला किया है उनको Nobel prize दिया जाना चाहिए। मगर ये कॉन्सेप्ट काफी फ्लॉड था। 1926 में जोहानस फिबिगर को Nobel prize मिला क्योंकि उन्होंने ऐसा पैरासाइट ढूंढा था जिससे कैंसर होता है। अब जाहिर सी बात है कई सालों बाद डिस्कवर हुआ कि कैंसर पैरासाइट से नहीं होता है और Nobel prize कमेटी को काफी एम्बेरसमेंट हुआ। इसी एम्बेरसमेंट से बचने के लिए अब Nobel prize काफी सालों बाद दिया जाता है किसी डिस्कवरी के जब वो एस्टेब्लिश हो जाती है। सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को 1983 में Nobel prize मिला था ऐसी डिस्कवरी के लिए जो उन्होंने 1930s में की थी। कई लोगों की तो Nobel prize का वेट करते करते डेथ हो गई और पोस्टुमसली डेथ के बाद में Nobel prize दिया ही नहीं जाता। मगर नोबल कमेटी कहती है कि प्राइज ना मिले कोई बात नहीं, मगर गलत प्राइज नहीं मिलना चाहिए और यही सिस्टम उसे फेयर बनाता है। Nobel prize की ऐसी बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो उसे वर्ल्ड का सबसे बड़ा award बनाती हैं, जो मैंने इस वीडियो में कंपाइल किया है, नीचे जाकर जरूर देखिए।